अगर दोस्तों आप हमारे पहली बार इस चैनल पे विजिट हुए तो इस वीडियो की दिछे आपको एक रेट कलर का सब्सक्राइब बटन बिलेगा इसे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके हमें सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर जानकरी फ्री में आप के पास हमसी लगे नमस्कार दोस्तों कैसे करें.com में आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग बात करने वाले हैं वाटसेप के बारे में जी हां हम लोग बात करेंगे वाटसेप के बारे में कि कैसे जो हो हम लोग वाटसेप के अंदर अपना रीड रिसिप्ट दिखाना बंद जो है वो कर सकते हैं रिड रिशिप्ट से मतलब होता है कि दोस्तों जैसे ही कोई आपके पास कोई जो है वो जानकरी सेंड करता है तो उसके पास जो हो एक ब्लू टिक जो हो चला जाता है इसका मतलब हो जाता है कि आपने जो message भेजा गया था आपकी तरफ वो message जो है वो आपने पढ़ लिया है लेकिन ऐसे में most of all ऐसा होते कि कुछ हमारे nones या फिरा nones जो है वो नाराज हो जाते हैं हमने जो हो उनका reply नहीं किया जबकि message उनका जो हमने पढ़ लिया था तो ऐसे में आप जो हो उस blue ticks को दिखाना यानि सही के निसान को दिखाना जो हो बंद कैसे कर सकते हैं आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं अगर आप किसी चैट को पढ़ भी लेंगे तो भी जो हो उनको इस बात का पता नहीं चलने वाला है कि आपने जह वो चैट को पढ़ लिया है तो अगर आप ऐसी ही जनकारी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अन तक जब वो देखते रहे हैं और सीख लीजिए कैसे करें सबसे पहले तो लाइक बटन दबा दीजिए दोस्तों दो उसके बाद आप open कर लिजिए अपना WhatsApp WhatsApp जैसे हम open कर लेते हैं वहां पर वो हमें काफी सारे options दिखाई देते हैं वहां पर right side में थीन corner में हमें बटन दिखते हैं उनको okay कर लेते हैं और setting में ज़ह वो click करके settings में चले जाते हैं settings में जाने के बाद हमें choose करना होता है account का option, तो account के option के अंदर हमें option मिलता है privacy का, जैसी हम privacy में click करते हैं, वहाँ पर हमें काफी सारे options देखने को मिलते हैं, सबसे नीचे एक option होता है read, shift का, तो आप अगर उसको tick कर देते हैं, तो वहाँ पर एक green इससे tick कर देते हैं, सही के निसान को तो अगर untick है, इसका मतलब जो है, अगर आप in future message को पढ़ लेंगे, तो आपके message का information नहीं जाएगा, अगर आप फिर से इसको tick करके, जो है, वह सही का निसान अभी okay कर देते हैं, तो आप जो इस message को सभी तक जो हो पहुंचा सकते हैं, यानि आपका जो right का tick है, वह नहीं लगा होना चाहिए, इस समय जो हो आपकी setting इस परकार होगी, कि आपका message पढ़ने के बावजूद, जो हो लोगों को पता नहीं चलेगा, कि आपने message इसको जो वो पढ़ लिया है, तो उमीद है दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, like बड़न जरूर दबाईएगा, कमेंट में जरूर लिखिएगा, आप और क्या जानना चाहते हैं, या आपको जानकारी कैसी लगी, साथ के साथ, share बड़न पे क्लिक करके, अपने उन relative दोस्तों के साथ, या फिर family members के साथ, जरूर शेयर कीजिए, जिन को आप इस जानकारी के बारे में बताना चाहते हैं, तो कमेंट में जरूर लिखिएगा, subscribe कर लिजिए, like कर देजिए, और दोस्तों, share भी जवो कर देजिए, इसी तरह हमारे साथ बने लिए, दोस्तों, नई जानकारी आपाते लिए, और सिखते लिए, कैसे करें,